खबरों के लिहाज से अगर आप देखें तो अगर आपको मतलब परेशान होना है, चिंता होना है तो मैं तीन चार बता सकता हूँ। है इम्पैक्ट उसका कुछ नहीं। फॉर एग्जांपल वीकेंड पे लोगों के पास टाइम नहीं था, मैचेस भी आजकल होनी है, खाली संडे रात शाम को हुआ, अब करे तो क्या करे, तो चलो चीन और taiwan के बीच में तनाव बढ़ रहा है, इसी पे चर्चा कर लेते हैं।
हाँ। राइट क्या करें? यस करेक्ट
चलो मॉस्को में ड्रोन से हमला हो सकता है, इसी पे चर्चा कर लेते हैं, है ना।
यस सर चल रही थी।
ये सारी चीज़ें चलती है, वो टाइम पास करने के लिए ठीक है। मार्केट अब मैच्योर हो चुका है। अच्छा, एक और वो कौन सी खबर थी, कोई नया वेरिएंट भी लाए आप?
हाँ तो यूरोप यूएस में कुछ ऐसा Covid का नया वेरिएंट आ गया जिससे लोगों को डर लग रहा है कि सितंबर में शायद लॉकडाउन हो जाए।
हाँ,
ये भी खबरें चल रही थी ट्विटर पे।
अब वैसे तो जो हिसाब से यूरोप की इकोनॉमी बंद जैसी है <laughs> उसमें खुला हुआ है क्या बंद। सो I think मतलब आपको आ, क्या होता है जब मूड आपका ढीला होता है, कमज़ोर है मार्केट, दो दो ढाई ढाई परसेंट अमेरिका के बाजार पिछले हफ्ते घटे हैं, राइट, तो फिर आपको मतलब अच्छी खबरें दिखती भी नहीं है।
हम्म
वैसे थी भी नहीं <laughs> अच्छी कोई ऐसी खास थी भी नहीं, लेकिन छोटी मोटी बुरी खबरें भी होती है, उनसे डर लगने लगता है आपको, अरे इससे गिर जाएगा क्या, अरे चाइना taiwan से गिर जाए, अब जिस दिन होगा उस दिन देखा जाएगा। अब वैसा वाला हाल हो गया।
हम्म
वो चाइना वाला मामला भेड़िया आया भेड़िया आया वाला रोज है, वो रोज बोलता है कि बस मैं मतलब पोजिशनिंग और पोस्चरिंग ऐसी होती है कि भाई भाई आज ये कूद पड़ेंगे, बम बम गिरा देंगे taiwan पे, <laughs> और होता जाता कुछ नहीं, मतलब आँख दिखा के दोनों एक दूसरे को, और वह ठीक है हो जाता है सेटल वापस से।
यस सर हम्म
So I don't know, हम उसके विशेषज्ञ तो है नहीं कि चाइना क्या करेगा, कब करेगा, कैसे करेगा, कितना करेगा, लेकिन जब करेगा तब रिएक्शन देंगे, जब विशेष विशेषज्ञ है नहीं तो हो जाने के बाद डिसाइड करेंगे, उससे पहले तो ये ये सब लोग वीकेंड में बहुत सारी खबरें थी, आ, लेकिन अल्टीमेटली उन खबरों पर कोई मार्केट का रिएक्शन आना, बहुत सारे लोग डर जाते हैं।
करेक्ट sir जी। बहुत सारे बहुत कुछ हो रहा
एक्चुअली क्या होता है, कमज़ोर बाजार है, फिर कुछ खराब सुनो, अरे नीचे गैप तो नहीं खुल जाएगा, सोमवार को बहुत पिट तो नहीं है।
एग्जैक्टली
देखो हमारे पास पिटाई होने के, गिरने के अपने और दूसरे कारण बहुत हैं, उसके लिए हमें न तो Covid का नया वेरिएंट चाहिए, न चाइना चाहिए, न रशिया यूक्रेन चाहिए, उसके अलावा भी हम गिर सकते हैं, हमारे में इतनी <laughs> कैपेसिटी है गिरने की।
है। हम्म करेक्ट सर मिल जाएगा।
तो गिरने के लिए हमारे अपने दो कारण है ना भाई, इधर <laughs> एफ की बिकवाली जो चल रही है ये रुके तब तो रुके हम, और दूसरा ग्लोबल इतना आपको सपोर्ट कर नहीं रहा है।
एग्जैक्टली
सो इक्विटी मार्केट ग्लोबली थोड़े ढीले ढाले से हैं, बाकी तो खबरें वबरें एक कान से सुनो दूसरे से निकाल दो, कोई बड़ी होगी तो आपको मार्केट में रिएक्शन के तौर पे दिखेगी। अभी ऐसी कोई चिंता दिखती नहीं है, मतलब इन खबरों के दम पर जो दो तीन वीकेंड पे आई है उनको इग्नोर इग्नोर।
ऐसी कोई नहीं। वो इग्नोर है। ठीक है सर अंडरस्टूड। ये ग्लोबल और वो था वो तो सेटअप समझ गए।